सब्सक्राइब करें सब हिंदी न्यूज चैनल को और प्रेस करें बेल आइकन ताकि आपको मिले ताज़ा खबरें सबसे पहले। उत्तर प्रदेश के शहर वाराणसी में एक निर्माणाधीन फ्लाईओवर का एक हिस्सा गिरने से 18 लोगों को अपनी जान से हाथ धोना पड़ा और तीन लोग मलबे में दबकर घायल हो गए। इस हादसे में यूपी सरकार ने कार्रवाई करते हुए चार अधिकारियों को सस्पेंड किया है। इसमें chief project manager H C Tiwari, project manager K R Sudan, assistant engineer Rajesh Singh और इंजीनियर लालचंद को सस्पेंड किया गया है। इस हादसे में सस्पेंड किए गए प्रोजेक्ट मैनेजर के आर सूदन ने कहा कि इसमें कुछ गलती नहीं हुई है, काम खत्म करने का प्रेशर था, हम बहुत परेशान हैं अभी। हादसे के बाद उत्तर प्रदेश के उप मुख्यमंत्री केशव प्रसाद मौर्य घटनास्थल पर पहुँचे। उन्होंने कहा, हादसे की जाँच के लिए टीम गठित कर दी गई है, जो भी दोषी पाया जाएगा उसे बख्शा नहीं जाएगा। जाँच कमेटी 15 दिन में रिपोर्ट सौंपेगी। केशव प्रसाद मौर्य ने अस्पताल जाकर हादसे में घायल लोगों का भी हाल चाल लिया। सूबे के सीएम योगी आदित्यनाथ ने हादसे पर दुख जताया है और हर संभव मदद का भरोसा दिया है। हादसे के बाद देर रात सीएम योगी लखनऊ से बनारस पहुँचे और यहां अस्पताल में घायल लोगों से मुलाकात की, उनका हाल जाना। योगी आदित्यनाथ ने मृतकों के परिजनों को पाँच लाख रुपए मुआवजे का ऐलान करने के साथ साथ जाँच के लिए उच्च स्तरीय कमेटी बनाने को कहा है। प्रधानमंत्री मोदी ने अपने संसदीय क्षेत्र में हुई इस घटना पर दुख जताते हुए ट्वीट कर बताया कि उन्होंने स्थानीय अधिकारियों से बात कर पीड़ितों को हर मुमकिन मदद मुहैया कराने के निर्देश दिए हैं। हादसे पर दुख व्यक्त करते हुए राहुल गांधी ने ट्वीट कर लिखा, वाराणसी में निर्माणाधीन फ्लाईओवर के गिरने से 18 लोगों की हुई मृत्यु से आहत हूँ। बहुत सारे लोग घायल हुए हैं और कई अभी भी मलबे के तले दबे हैं, जिनमें बच्चे भी शामिल हैं।